हेलो फ्रेंड्स, देखते हैं bike insurance online कैसे निकालना है। ऐसे तो काफ़ी सारी कंपनीज है और हर कंपनी की अलग-अलग वेबसाइट है, बट एक है policy bazaar पे आप हर कंपनी का कंपेयर करके आप आपको जो सिलेक्टिव है अच्छा सस्ता आप इन्शुरन्स निकाल सकते हो। तो हम गूगल में टाइप करते हैं policy bazaar bike insurance online, ये आपको वेबसाइट आएगा। इसका ऑनलाइन इसका एप्लीकेशन मोबाइल एप्लीकेशन भी है, एंड्रॉयड है, आईओएस है, आप वहाँ से भी इन्शुरन्स निकाल सकते हो। सो ये फर्स्ट पेज है policy bazaar का। अभी मैं, मुझे bike insurance निकालना है। सो आपको सबसे पहले यहाँ बाइक नंबर डालना है। बाइक नंबर डाल के आप यहाँ से गेट कोड कर, कर, कर सकते हो, या आपके पास बाइक नंबर नहीं डालना है आपको और यहाँ से विदाउट बाइक नंबर भी आप प्रोसेस कर सकते हो। New bike, brand new bike के लिए आपको यहाँ से क्लिक करके आगे बढ़ना है। आपको कुछ आरसी पॉलिसी अपलोड करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो। सो मेरे पास बाइक नंबर है, लेट्स गेट कोड. सो यहाँ आपका मैन्युफैक्चरर, बाइक का मैन्युफैक्चरर ऐड करना है। उसके बाद मॉडल कौन सा है बाइक का वो आपको ऐड करना है, और वेरिएंट क्या है। वेरिएंट डालने के बाद रजिस्ट्रेशन ईयर जो है वो सिलेक्ट करना है। अभी लास्ट ईयर आपका जो इन्शुरन्स था बाइक का उसका इंश्योरर आपको सिलेक्ट करना है। और पॉलिसी अभी एक्सपायर हुआ है नहीं हुआ है तो वो आपको मेंशन करना है। सो लास्ट टाइम जो इन्शुरन्स लिया था वो थर्ड पार्टी था या कॉम्प्रहेंसिव था, तो थर्ड पार्टी था मेरा। और उसके बाद इस हर एक कंपनी का कोटेशन यहाँ पे आपको मिलेगा, जो that is very simple to get insurance policy for us. यहाँ पे आपको प्लान सिलेक्ट करना है, एक साल के लिए चाहिए, दो साल, तीन साल तक आप पॉलिसी ले सकते हो। यहाँ तीन टाइप है, आप कंप्रहेंसिव पैकेज का ये डिटेल्स है, आपको ज़ीरो डेप्रिसिएशन लेना है तो उसका ये डिटेल्स है, और ये सिर्फ दो कंपनी प्रोवाइड कर रही है। और थर्ड पार्टी लाइबिलिटी ओनली, मतलब आपके गाड़ी का कुछ भी एक्सीडेंट हुआ बट आपको कुछ नहीं मिलेगा, बट आपने किसी और के गाड़ी को ठोका तो उसका आप भर के दे सकते हो। सो ये थर्ड पार्टी सस्ता भी होता है, बट मुझे लगता है कॉम्प्रहेंसिव पैकेज लेना बेस्ट है, दोनों का नुक्स भर सकते हैं। और आप अब बाइक के वैल्यूएशन यहाँ पे दिए हैं, हर कंपनी के अलग-अलग वैल्यूएशन है, वैल्यूएशन के हिसाब से प्रीमियम भी हर एक का अलग-अलग है। सो आप इन सब कंपनीज की स्टडी कर सकते हो, आपको जो बेटर जिसका रिव्यू अच्छा है वो कंपनी का इंश्योरेंस ले सकते हो।
सो मैं भारती के साथ जा रहा हूँ। नेक्स्ट पेज पे आपको ये सब डिटेल्स भरना है। डिटेल्स भरने के बाद आपको कंटिन्यू टू स्टेप टू पे करना है क्लिक। स्टेप टू में आपको नॉमिनी डिटेल्स फिल करनी है और उसके बाद कंटिन्यू टू स्टेप थ्री करना है। स्टेप थ्री में आपको बाइक की डिटेल्स भरनी है, जैसे इंजन नंबर, चेसी नंबर, ये सब फिल करके सेवन प्रोसेस पे क्लिक। और ये डिटेल्स आपको या तो आरसी बुक में से मिलेगी या आपके पास प्रीवियस पॉलिसी की कोई रिसिप्ट रहेगी, उस पे आपको ये डिटेल्स मिलेगी। और ये फाइनल स्टेज है, आपके डिटेल्स वेरीफाई होके ये लास्ट पेज पे आपको पेमेंट करना है। और ये नेट प्रीमियम है मेरा 833 और प्लस जीएसटी बन के 983 मुझे पे करना है। आपको कोट अगर व्हाट्सएप नहीं चाहिए तो आप ये टिक हकाल सकते हो। पेमेंट करने से पहले यहाँ पूरी समरी आप पढ़ लेना, आपने सब डिटेल्स प्रॉपर दिए हैं, सब कुछ वेरीफाई कर लेना और उसके बाद पेमेंट कर लेना। Thank you very much. Next page payment के लिए आपको इतने सारे ऑप्शंस है। You can pay through Paytm, debit card, EMI option भी अवेलेबल है, नेट बैंकिंग भी अवेलेबल है। जैसे आपको पॉसिबल हो वैसे आप पेमेंट कर सकते हो। Thank you very much for watching this video. अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करो। ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो मैं बनाते रहता हूँ और बनाता रहूँगा। Thank you very much.